अगर हम बायो मैक्रो मॉलक्यूल स्टॉपिक आज पढ़ेंगे पिछली क्लास में अने के कल की वीडियो में हमने प्रैमरी और सेकंडरी मेटबलाइट्स के बारे में पढ़ा था जो हमने फर्स्ट कापिक में पढ़ा था इस चैप्टर के फर्स सेक्शन में कि केमिकल से नीचे पास होंगे और कुछ नहीं जो पास नहीं होंगे उनको हम कहते हैं मैक्रो मॉलक्यूल्स तो यही से इसकी शुरुवात है कि वो एक फीचर जो सभी कमपॉंट्स में कॉमन है जो कि एसिड सॉलिबल पूल में थे यानि कि जो फिल्टर हो गए थे फिल्टर एट थ होते हैं लिपिड के लावा इन सभी का वेट 10,000 डिल्टॉन और उससे जादा पाया जाता है तो केमिकल कमपाउंड फांड लिविंग और गनिजम दो तरीके के हैं एक जो सॉलिबल हो गए जिनका वेट 1000 डिल्टॉन से कम है और दूसरे वो जो इन सॉलिबल जिनका 10,000 डि चीजों से जुड़कर वो बने हैं तो उसका रीजन सर्फ इतना है कि लिपिड जो है वो छोटे मोलिकलर वेट के कमपाउंड है वो एक स्टक्चर में रेंज है सेल मेंब्रेन के अंदर तो जब हम टिशू को ग्राइंड करते हैं तो वो बीच में ही मैश अप होकर रह जात और जब हम इस टिशू को ग्राइंड कर रहे हैं तो आच्छली क्या हो रहा है कि सेल मेंब्रेन भी कई हिस्सों में ब्रेक हो रही है एक हिस्सा ही हो गया एक हिस्सा ही हो गया एक हिस्सा ही हो गया ऐसे ब्रेक हो जा रही है और यह हर इस्सा अपने आपने एक वेसिकल फॉर कर ले रहा है, और लिपेड जो हैं, वो कभी भी water soluble तो होते नहीं है, हर इस सा vesicle बना ले रहा है और ये water soluble नहीं है, तो ये vesicles के form होने के कारण, solubility इनकी कम होने के कारण, ये acid insoluble pool में ही रह जाते हैं, ये इनका reason होता है acid insoluble pool में रहने का, कि इनका surface area इतना जादा हो जाता है, छुट छुटे vesicles बनके कि फिल्ट्रेट से पास नहीं करते हैं, इसलिए कहते हैं, लेपेड स्ट्रक्ली macromolecules नहीं है, acid soluble pool जो है, वो तो cytoplasmic composition ही है, एक तरीके से macromolecules from cytoplasm and organelles become acid insoluble pool, दोनों को मिला देंगे तो पूरी chemical composition इसी से हमें पता चल जाएगी, और अगर हम table को ध्यान से पढ़ेंगे तो सबसे ज़्यादा component cell के अंदर cytoplasm के अंदर water का है, फिर proteins का है, फिर carbs का है, फिर lepids का है, फिर nucleic acid और ions का है, thank you so much for watching, keep supporting us.